Hello friends, welcome to our channel IAS Darbar discussion में बहुत बहुत स्वागत है। आज ट्वेल्थ मार्च के न्यूज़ को देख रहे हैं, तो इम्पॉर्टेंट न्यूज़ के साथ साथ जो इम्पॉर्टेंट आर्टिकल है, जो पॉलिटिकल आर्टिकल को हम नहीं देखेंगे, बट जो इम्पॉर्टेंट आर्टिकल है खास करके जस्टिस पर बेस्ड एंड एजुकेशन सिस्टम पर बेस्ड, उस आर्टिकल को देखने वाले हैं। साथ में कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ भी होगा। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग नोट्स अपना ज़रूर बना रहे होंगे, है ना। अभी हमारा रिकॉर्डेड वीडियो ही आपको मिल रहा है, तो मैं यही आपसे अभी रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ न्यूज़ को सुन लेना है ठीक से। लाइव पर जल्द ही शिफ्ट होते हैं, जैसे ही पूरा प्लान बनता है तो लाइव पर दोबारा से आएंगे, बट अभी डिस्कशन रुकना नहीं चाहिए, इसीलिए रिकॉर्डेड वीडियो आपको दिया जा रहा है। अ, ये जानकारी कोचिंग से जुड़ी हुई है। आप में से अगर किसी को फुल कोर्स, फाउंडेशन कोर्स या फिर ऑप्शनल सब्जेक्ट की क्लास करनी हो तो आप हमें अप्रोच कर सकते हैं। जो नंबर आपको स्क्रीन पर दिख रहा है या फिर eight seven five zero zero six nine four one nine, इस पर आप कांटेक्ट करके जानकारी ले सकते हैं। इसमें आपको पर्सनल गाइडेंस का प्रोग्राम भी दिया जाता है, जिसमें कि मेंटरशिप होता है, मेंटर्स होते हैं जो आपको हेल्प करते हैं। टाइम मैनेजमेंट आपका प्रॉपर तरीके से बनाया जाता है। आंसर राइटिंग की ट्रेनिंग आपको दी जाती है। एक एप्लीकेशन है IAS DARBAR, जो नए लोग हैं आज पहली बार हो सकता है वीडियो को देख रहे होंगे, उनके लिए बता दें कि आप इस एप्लीकेशन के थ्रू कुछ वीडियोस को भी देख सकते हैं, इस नंबर के थ्रू आप जानकारी ले सकते हैं। ये डायरी है जिसके इस डायरी के हेल्प से हम आपकी मदद करते हैं, आपका टाइम मैनेजमेंट और आपका जो सेल्फ स्टडी है उसका ट्रैक रिकॉर्ड रखते हैं बेसिकली। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। और आज का कोटेशन है महात्मा गांधी जी के कोटेशंस को हम देख रहे हैं। तो एक जगह पर कोटेशंस को लिखना है और कितने लोगों को याद है क्या जो कोटेशन अभी आपके स्क्रीन पर है, इसके अलावा आपको कोई कोटेशन याद आ रहा है महात्मा गांधी जी का? देखिए बहुत ज़रूरी है, because ऐसे राइटिंग जब आप करेंगे या एथिक्स जो पेपर फोर है वहाँ पर आपके बहुत काम आने वाला है। So the weak can never forgive, forgiveness is an attribute of the strong. ठीक है, कहते हैं अगर आप क्षमा करना चाहते हैं तो क्षमा किसका एट्रीब्यूट है? ये जो स्ट्रॉन्ग लोग हैं वही क्षमा कर सकते हैं, वही फॉरगिव कर सकते हैं, माफ़ कर सकते हैं। जो खुद वीक है वो किसी को माफ़ी नहीं दे सकता, ठीक है ना। तो गांधी जी इस फिलॉसफी पर चलते थे और आपको भी इस पर चलने की सलाह देते थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और आज का फर्स्ट न्यूज़ देखते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। कल हमने इस पर आर्टिकल डिस्कस किया था, आपको मालूम होगा एक न्यू IT rule आया हुआ है, ठीक है ना। गवर्नमेंट ने हाल ही में इसको पब्लिश किया है न्यू IT rule को। फुल फॉर्म जान लीजिए, IT में है intermediary guidelines and digital media ethics code rules. ध्यान दीजिए, digital media ethics code rule.
और इस पर जो ये रूल्स, नए रूल्स आए हुए हैं उसको लेकर के काफ़ी ज़्यादा बातचीत चल रही है और जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं वो भी अलग अलग तरीके से बातें कर रहे हैं। लेकिन गवर्नमेंट का क्या मानना है? गवर्नमेंट का मानना है कि जो ये नया रूल लाया गया, कल हमने इस पर डिस्कशन किया था, आ, हमने सेक्शन 69 ए की बात की थी कि उसमें कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं, कौन-कौन सी चीज़ें नहीं आती हैं। खास करके हम बात कर रहे हैं डिजिटल प्लेटफॉर्म की, ठीक है ना। तो अभी ये क्यों इतना इम्पॉर्टेंट हो गया? Because आपको पता है कि कोविड के बाद से सारे आपके वेब सीरीज़ या जो लाइव स्ट्रीमिंग्स होती हैं, क्लासेस चलती हैं या जो भी और इस तरीके की ब्रॉडकास्टिंग होती हैं, वहाँ पर जो इश्यूज़ आ रहे हैं, जैसे कल आपको मैंने कुछ एग्जांपल्स भी दिए थे कि कहीं पर क्या हो रहा है, कोई रिलीजियस सेंटिमेंट हर्ट हो जाता है या कोई ऐसा माइनॉरिटी के फीलिंग्स को आप हर्ट करते हैं, तो ऐसे में ये जो प्लेटफॉर्म्स है इसमें कौन अकाउंटेबल है उसके लिए ना, अकाउंटेबिलिटी किसके पास होगी। तो आप अगर कल किसी ने कल वाला आर्टिकल नहीं सुना है तो कल वाला आर्टिकल ज़रूर सुन लेंगे, इसमें हमने बहुत डिटेल में डिस्कशन किया था कि जो इंटरमीडियरीज हैं उसको टारगेट करने के लिए हमारे पास कानून है, ठीक है ना। लेकिन अभी जो सिस्टम है उसमें दिक्कत कहाँ आ रही है कि इंटरमीडियरीज इन प्लेटफॉर्म्स पर, जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं अमेजॉन, नेटफ्लिक्स, यहाँ पर इंटरमीडियरीज का पता नहीं चल रहा है। दूसरी तरफ क्या होता है कि ऐसे कंटेंट की वजह से जो लोग हैं, लाइक डायरेक्टर हैं या काम करने वाले एक्टर्स हैं, को एक्टर्स हैं, उनको भी थ्रेटन किया जा रहा है, ठीक है ना। तो ये सब पूरा इशू चल रहा है अभी आज के समय में। और अभी गवर्नमेंट नया IT rule लेकर के आई। गवर्नमेंट का कहना है कि इसमें प्रॉपर ग्रेवियंस रिड्रेसल मैकेनिज्म है, ठीक है, three trial three tier grievance redressal mechanism है, which the first and the second tier would be the digital news publisher and self regulatory bodies constituted by them, ठीक है ना। The digital news publisher would also be required to furnish some basic informations. तो जब भी आप कुछ पब्लिश करेंगे या जो सीरियल्स है या उसको आप पब्लिश करेंगे, ब्रॉडकास्ट करेंगे, तो उसके पहले मिनिस्ट्री को आपको इन्फॉर्मेशन कर देना होगा और उसके बारे में बताना होगा कि इसमें क्या चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें नई कानून के तहत लाया गया है। इसमें जो व्यूअर्स हैं उनका भी ख्याल रखा जा रहा है, जो कि आपके डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म्स है उसका भी ख्याल रखा जा रहा है according to the government. Now next news पर चलते हैं, इकोनॉमी सेक्शन में इसको देखेंगे। हालांकि कुछ और न्यूज़ हैं इकोनॉमी सेक्शन में, एक्सप्लेन पेज पर आया हुआ है, अगर आप उसको पढ़ना चाहें तो ज़रूर पढ़िएगा। थोड़े से इकोनॉमी के जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उस, उस पर आधारित है वो। तो ये न्यूज़ है bad banks associated, government owned bad bank more capital efficient can lower credit charge. तो जो बैड बैंक अभी बनाने की बात चल रही है और ये बहुत बार रिकमेंड भी किया गया है, अभी गवर्नमेंट ने भी क्लियर किया कि बैड बैंक्स बनाए जाएंगे। तो बैड बैंक्स का क्या काम होगा? बैड बैंक्स का काम होगा एनपीए को कम करना, जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट है जो कि लोन्स वापस नहीं आ रहे हैं उसको वापस लाने के लिए बैड बैंक का कॉन्सेप्ट लाया जा रहा है। और ये जो बैड बैंक्स है इसके तहत रिकवरी होगी ना, पैसे की रिकवरी होगी। और अगर ये आपका गवर्नमेंट ओन्ड होता है तो क्या होगा, वो ज़्यादा एफिशिएंट होगा। अगर स्टेट ओन्ड बैड बैंक्स होते हैं या सेंट्रल गवर्नमेंट ओन्ड होते हैं तो वो ज़्यादा हेल्प करेगा रिकवरी में, ऐसा इस न्यूज़ में कहा जा रहा है। अब आइए आर्टिकल डिस्कस करते हैं। ये आर्टिकल द इनजस्टिस सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे क्रिटिकल टर्म्स आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। हालांकि जुडिशरी का क्रिटिसिज्म है नो डाउट, लेकिन जो केसेस यहाँ पर आपको बताए गए हैं वो बहुत ही इंटेंस हैं। एंड, uh, इस कॉन्सेप्ट को दिमाग में क्लियर करना होगा आपको अगर मेंस में कभी आंसर लिखने के लिए आता है, या आप ऐसे राइटिंग करते हैं, वुमेन सिक्योरिटी की आप कहीं पर बात करते हैं, वुमेन डिग्निटी की बात करते हैं, तो ऐसे एग्जाम्पल्स जो हम आज इस आर्टिकल में पढ़ने वाले हैं ये आपके सीधे हेल्प में आता है। और आपको खुद भी इन चीज़ों के बारे में मालूम होना चाहिए। जो सेंसिटिविटी है towards the things you should know about it, क्योंकि आपके एथिक्स पेपर में भी पूरा वुमन के बारे में पढ़ना है। पेपर वन आपका सोसाइटी में वुमन के रोल के बारे में आप पढ़ते हैं, पेपर टू सोशल जस्टिस में वल्नरेबल सेक्शन में आप वुमन के बारे में पढ़ते हैं। तो वुमेन एक ऐसा टॉपिक है जो जीएस से लेकर के ऐसे राइटिंग तक, और अगर ऑप्शनल में आपको ऑब्वियसली पॉलिटिकल साइंस या ऐसा कुछ ऑप्शनल है तो जाहिर तौर पर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए आर्टिकल क्या है, किस चीज़ पर बेस्ड है और क्या कहा गया है। दो सेपरेट केसेस का जिक्र किया गया है। अभी आपने पढ़ा भी होगा न्यूज़पेपर में, सीजेआई जो अभी हमारे हैं प्रेजेंट एस ए बोबड़े साहब, उनको काफ़ी घेरा गया था। आपने अगर न्यूज़ पढ़ी होगी कि एक चिट्ठी इसमें हज़ार लोगों ने साइन करके भेजा था उनके पास, आ, उन पर आरोप लगाया गया था कि आपने ये स्टेटमेंट कैसे दिया। तो आखिर क्या था वो स्टेटमेंट, क्या पूरा मुद्दा था? तो, अ, राइटर यहाँ पे दो केस का जिक्र कर रही हैं। पहला केस तो ये है जिसमें कि एक टीनेज गर्ल होती है और, अ, उनका रेप होता है, और जब ये केस आगे कोर्ट तक पहुंचता है तो वहाँ पर जो एक्यूज़ है उसको ये ऑप्शन दिया जाता है कि क्या आप, अ, क्या आप टीनेज गर्ल से शादी करेंगे, है ना, he would marry the teenage girl. तो यहाँ पे इस तरीके का ऑप्शन भी देना, अ, कितना गलत हो सकता है आगे वाले, आने वाले समय में, क्या सोसाइटी में क्या मैसेज स्प्रेड कर रहा है ये। तो उसके बाद सीजेआई ने क्लैरिफाई किया। सीजेआई ने कहा कि हमने ऑर्डर नहीं दिया, ठीक है ना, हमने ये ऑर्डर नहीं दिया कि आप उससे शादी करो, बल्कि हमने ये पूछा। तो ठीक है, बात, अ, जो राइटर है वो कह रही है कि बात वहीं की वहीं है। अगर आप उस इंसान को इसको कि सीधा सज़ा मिलनी चाहिए, उसके जगह पर उसको कोई ऐसा ऑप्शन दिया जा रहा है, ऑफर दिया जा रहा है, तो, अ, ये बिल्कुल भी मान्य नहीं हो सकता, ठीक है ना। तो ये क्या करता है, ऑब्वियसली डायरेक्ट वुमेन के रिस्पेक्ट को, उसकी डिग्निटी को चैलेंज करता है, इम्पैक्ट करता है।
और इसी तरीके की चीज़ें अक्सर होती रहती हैं, खास करके भारत में भी हम कुछ डाटा देखेंगे। दूसरा केस जो है वो क्या है, वो है मैरिटल रेप से जुड़ा हुआ, ठीक है, कि हमारे यहाँ पे जो कानून है, हमारे यहाँ पे जो, अ, इवन कुछ ऐसे वर्डिक्ट्स, ऐसे कुछ के जजमेंट्स भी आए हैं जहाँ पे कि अभी तक ये जो मैरिटल रेप होता है उसको, अ, उसको डायरेक्ट टारगेट नहीं किया जा रहा है, बल्कि समहाउ प्रोटेक्ट ज़रूर किया गया है बहुत सारे केसेस में। तो आखिर ऐसा कैसे बोला गया है, तो आपको बताएँ सेक्शन, अ, 375 आईपीसी का सेक्शन 375 क्या कहता है, do you know that? ये कहता है which states that the sexual intercourse by a man with his wife cannot be termed as rape. तो हस्बैंड वाइफ के जो रिलेशन है उसमें रेप को कंसीडर ये नहीं करता है आईपीसी सेक्शन 375। और इतना ही नहीं, ये, ये जो पूरा कानून है इसको एक्सटेंड करके जो लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे लोग हैं उनको भी प्रोटेक्ट करता है कहीं ना कहीं। तो अब क्या हो रहा है सीधे तौर पे, जो दूसरा केस है वो क्या हो रहा है, वो जो आपका मैरिटल रेप वाला इशू है जिसको कि लगातार, अ, फोकस किया जा रहा है कि आप, अ, इस चीज़ के ऊपर कानून बनाया जाए, सख्ती से लिया जाए, उसको भी उतना ही, अ, सख्त और कड़ा कानून उसके लिए लेके आया जाए, लेकिन अभी तक ऐसा हो नहीं पाया है। समहाउ प्रोटेक्ट इसको ज़रूर कर दिया गया है। So on a marriage as a restoration of so called lost honour, never mind that it will reproduce the violation every day. ठीक है, तो अब यहाँ पे, अ, जिस तरीके से वायलेशंस हो रहे हैं, अब देखिए कुछ आपको डाटा बताते हैं, आपको पता चलेगा कि इंडिया में कैसा डाटा है, क्या केसेस हैं और किस तरीके के कानून हमारे सामने आज हैं। देखिए, एक national crime record bureau NCRB, मैंने कई बार जिक्र किया है इस बॉडी का, अगर आपको याद है तो। NCRB national crime record bureau जो ओवरऑल ये रिकॉर्ड निकालती है कि कितना क्राइम भारत में हो रहा है। आईपीसी सेक्शन 376 के तहत ये पता चला कि 2019 में 32,000 अप्रॉक्स रेप केसेस रजिस्टर हुए, ठीक है ना, 32,000, आप ये लमसम फिगर याद रखिएगा, 32,033 केसेस टोटल रिप्रेजेंट, अ, रजिस्टर हुए। उसमें से, उसमें से सिर्फ ऐसे 6% यानी कि सिर्फ 1868 ऐसे केसेस थे जो कि स्ट्रेंजर्स के द्वारा थे। ध्यान दीजिएगा क्या कहा जा रहा है कि जो रेप केस का रजिस्टर किया गया उसमें 94%, क्योंकि 6% अगर ऐसा है जो स्ट्रेंजर्स का है तो क्या हुआ, 94% ऐसे केसेस हैं जो कि क्लोज मेंबर के द्वारा ही हो रहा है। सर्वाइवर जो है that include family members, friend, neighbour, live in partners और द सेपरेटेड हस्बैंड। तो ये चीज़ें हैं, जबकि उसमें हस्बैंड का डाटा इंक्लूड ही नहीं है। ध्यान दीजिएगा, बिकॉज इंडिया में मैरिटल रेप को उतनी तवज्जो दी ही नहीं गई है, तो हस्बैंड का डाटा उसमें इंक्लूड ही नहीं है, तब ये हाल है। और डब्ल्यू एच ओ का क्या कहना है, डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली ये बताया गया that intimate partner violence I P V, याद रखिएगा ये सारे टर्मिनोलॉजीज हैं, ये टर्मिनोलॉजीज अगर आप यूज़ करेंगे आंसर्स में तो काफ़ी वेट मिलता है आपके आंसर को। जो लोग फ्रेशर हैं, अभी जस्ट पढ़ाई में आए ही हैं, वो कोशिश करें इन टर्म्स को याद रखने की या इन कॉन्सेप्ट्स को समझने की। और एक बात याद रखिएगा, इसके जो सेंटिमेंट्स हैं उसको समझना बहुत ज़रूरी है। जब भी आप किसी वल्नरेबल सेक्शन की बात करते हैं, वुमेन, बच्चे, सीनियर सिटीजन, हैंडीकैप पीपल, तो आपको ये ध्यान रखना है कि उनकी उस इमोशंस और फीलिंग्स को भी आपको आपकी कॉपी में नज़र आना चाहिए, राइट। वेदर आपका कोई भी जेंडर है, मेल है, फीमेल है, आपको उसी, उसी तरीके से उसी वल्नरेबिलिटी को शो करते हुए अपने आंसर को रिप्रेजेंट करना होता है। तो ये टर्म याद रखिए, intimate partner violence is most prevalent form of the violence against women. W H O ने क्या कहा है? डब्ल्यू एच ओ ने कहा है कि जो वुमेन के खिलाफ केसेस होते हैं, वायलेंस केसेस होते हैं, उसमें सबसे ज़्यादा इंटीमेट पार्टनर वायलेंस, अ, का केस देखने को मिलता है। इंडिया की बात करें तो आईपीवी के जो केसेस हैं दैट इज़ 35%, ठीक है ना, 35% जो कि इंटीमेट पार्टनर्स के द्वारा वायलेंस होता है महिलाओं के खिलाफ। And this is not to argue for expanding the ambit of the criminalisation. तो क्या कहा जा रहा है कि आप जो इसका क्रिमिनलाइजेशन है उसके एम्बिट को एक्सपैंड करने की बजाय हमारा डिस्कशन ज़्यादातर रहता है किस पर, सेंटेंस को टफ करने पर, राइट, कि डेथ पेनल्टी किया जाए, फांसी किया जाए, 14 साल उम्र कैद किया जाए, ये किया जाए। लेकिन हम कभी भी इस बात पर फोकस नहीं कर रहे हैं कि हमें जो ये पूरा जो एम्बिट है उसको भी एक्सपैंड करना चाहिए। ऐसा नहीं कि जो अभी तक, अभी तक जो आपका रिकॉर्ड आता था या अभी तक जो आपके रूल्स में थे न, उसको ही सिर्फ, अ, शामिल किया जाए। आज का जो बदलता हुआ दौर है उसमें जिस तरीके से केसेस सामने आ रहे हैं उसको देखते हुए अगर आईपीवी के केसेस बढ़ रहे हैं, इंटीमेट पार्टनर वायलेंस बढ़ रहा है, तो उसको भी शामिल किया जाना चाहिए। जैसे कि आपका डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट आया 2005 वाला, तो उस तरीके से, अम, और बदलते हुए, अ, स-, समय के साथ साथ बदलता हुआ कानून भी हमारे सामने होना चाहिए। एंड, अ, आर्टिकल में किस बात पर फोकस किया गया है? आर्टिकल में फोकस किया गया है एक्चुअली में मैरिटल रेप के ऊपर, कि जिस तरीके से इसको हमने नज़रअंदाज किया हुआ है अभी तक, क्योंकि क्या होता है इसमें डायरेक्ट जो फैमिली उसकी डिग्निटी दाव पर लग जाती है, तो इसको लेकर के इन चीज़ों को दबा दिया जाता है। The two recent cases reveal our continued refusal to see the family and intimate relations as the primary site of the gender violence. तो हम क्या कर रहे हैं, हम अपनी फैमिली को, रिलेशंस को, इंटीमेट रिलेशंस को ज़्यादा तवज्जो दे रहे हैं as compare to the gender violence. मतलब हम कहीं ना कहीं जो आपका फंडामेंटल राइट है, राइट टू इक्वालिटी है, आप उसको यहाँ पे इंश्योर नहीं कर पा रहे हैं, चाहे वो आपका जुडिशरी हो, वो एग्जीक्यूटिव हो, वो लेजिस्लेचर हो। तो इन सभी को इस पर गौर फरमाने की ज़रूरत है और ख़ास करके आपकी सोसाइटी को इस पर फोकस करने की ज़रूरत है। तो when it comes to the family honours appearance are most important, ठीक है ना। तो वही चीज़ कही गई है कि फैमिली, अ, की बात जब आती है तो दिक्कत यहाँ पे शुरू हो जाती है। Enforced marriage are a common, uh, step for, for the trafficking vulnerable tribal women. क्या होता है रूरल इंडिया में फोर्स्ड मैरिज बहुत होता है ना, ट्राइबल वुमेन, अ, जो या फिर वल्नरेबल वुमेन है उनका फोर्स्ड मैरिज करवा दिया जाता है या फिर उनको एक जगह से दूसरी जगह पर भेज दिया जाता है। तो इस तरीके से, अ, थ्रू मैरिज भी जो ये एक्सप्लॉयटेशंस हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, राइट। तो मैरिज में भी जो ये थिन लाइन डिफरेंस है, लाइक अगर कोई व्यक्ति है जो गलत तरीके से जाता है रूरल इंडिया में या ट्राइबल वुमन के साथ शादी करके फिर उसको ट्रैफिक कर देता है, बाहर भेज देता है, कुछ ऐसा होता है, तो उन, उन चीज़ों को भी यहाँ पे कंसिडर कर, किया जाना चाहिए। And the presumption is that married women can't be raped, इस प्रिजम्पशन से बाहर आने की आवश्यकता है, right. And, uh, similarly the focus, uh, during the rape trials on sign of the resistance on the survivors body and cloth overlook, ये सारी चीज़ें हैं कि क्या कितना, uh, इंटेंस होती हैं सारी चीज़ें। अब यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया, एक हिस्टोरियन है उमा चक्रवर्ती, उन्होंने क्या कहा है that they argued that violence that occurs within the protective custody, ठीक है, of the institution of family is also a form of custodial violence. तो कस्टोडियल वायलेंस एक तो ये होता है जब, अ, जैसे एक मथुरा केस था, अ, मथुरा रेप केस में जो कॉप था उसके द्वारा ही ये पुलिस स्टेशन में, अ, असॉल्ट किया गया था आदिवासी गर्ल का। तो कहा इनके द्वारा उमा चक्रवर्ती ने ये कहा है, आप इसको कोट भी कर सकते हैं, सम स्कॉलर्स ऐसा करके आप लिख सकते हैं कि प्रोटेक्टिव स्टडी क्या होता है, कस्टडी क्या होती है। अगर, अगर आपकी फैमिली के इंस्टीट्यूशन में भी ऐसा कुछ वायलेंस हो रहा है, that can also be a form of custodial violence. When the top court of the country uses the word seduction, तो क्या होता है जब भी आप मैरिटल रेप का जिक्र होता है, केसेस, अ, चल रहे होते हैं कोर्ट में, तो वहाँ पे रेप शब्द का इस्तेमाल ना करके सिडक्शन शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि हस्बैंड वाइफ का जो ये रिलेशन है इसमें मैरिटल रेप को आज भारत में कंसिडर नहीं किया जाता है। इसकी वजह से काफ़ी सारी परेशानी आज वुमेन को या जेंडर के अगेंस्ट जो वायलेंस है वो हो रहे हैं। ठीक है, अगला आर्टिकल देखते हैं, how to grow better colleges. GS paper 2 education. आपको पता है सोशल जस्टिस में लिखा हुआ है डायरेक्ट एजुकेशन, वहाँ से इसको एसोसिएट करेंगे। तो इन्होंने क्या कहा है इसके बारे में हम बात करते हैं।
इन्होंने कहा है कि एजुकेशन सिस्टम इंडिया का कैसा है, ठीक है, कितना इंस्टीट्यूशन है, कैसा है। तो, अ, इंडिया में टॉप हंड्रेड इंस्टीट्यूशंस जो हैं, राइट, पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स उसमें हैं। तो अगर मान लीजिए, अ, इन्होंने आगे चल करके एग्जाम्पल दिया है कि अगर हज़ार इंस्टीट्यूशन है तो नाइन हंड्रेड तो टॉप हंड्रेड में नहीं है, राइट, नाइन हंड्रेड इंस्टीट्यूशंस तो नीचे आते हैं because top hundred तो टॉप हंड्रेड है। Now there could be a better time to look within. <clears throat> अभी जो इतने सारे इंस्टीट्यूशंस हैं, आज बारह यूनिवर्सिटीज़ के तहत इतने सारे कॉलेजेस हैं, अलग-अलग कॉलेजेस हैं, इसमें टॉप मोस्ट कॉलेजेस भी हैं। तो आज हमें क्या करना चाहिए, इन चीज़ों को एक बार रीलुक करना चाहिए, देखना चाहिए फिर से कि कॉलेजेस कैसा एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। क्योंकि आपका जो अभी एजुकेशन आई पॉलिसी आई है, दो हज़ार बीस की जो एजुकेशन पॉलिसी आई है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, उसमें भी हमने हायर एजुकेशन पर बहुत फोकस किया है। तो राइटर ने कहा है कि जो एजु-, आपका हायर एजुकेशन है उसको, उसको आपको देखना चाहिए कि क्या, कितनी अकाउंटेबिलिटी है, क्या इसका रोड मैप है और कितना लेवल ऑफ इम्प्रूवमेंट इसमें हो सकता है। So we know how knowledge, how colleges can improve, कैसे हम इसको इम्प्रूव कर सकते हैं। अच्छे टीचर को हायर कर लीजिए, राइट, अच्छा काम कीजिए, work them, less hard to leave room for the self improvement and require student to learn better and hard worker. तो क्या हम कॉलेज को बेहतर बना सकते हैं? बिल्कुल बना सकते हैं, हमें पता है कैसे इंप्रूव करना है, लेकिन फिर भी हम क्यों नहीं इंप्रूव कर पा रहे हैं? फिर भी हमारे जो कॉलेजेस हैं वो क्यों बैड की कैटेगरी में आज आ रहे हैं? Ten of thousands of colleges did not become bad simply because they did not know better. There must be systematic reason, ठीक है ना, इसका प्रॉपर रीजन होना चाहिए कि आखिर क्यों दस हज़ार इंस्टीट्यूशंस अच्छे नहीं हैं। The ultimate driver of the quality in education desire with the student, within the student. Obviously student का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, तो उन्होंने यहाँ पे कई सारे इंपॉर्टेंट फीचर्स को डिस्कस किया है कि स्टूडेंट का क्या रोल होता है, इंस्टीट्यूशंस का क्या रोल होता है, टीचर्स का क्या रोल होता है। सो आईआईटी सिस्टम आपको पता है इंडिया में आईआईटी में जाने के लिए लोग बहुत मेहनत करते हैं। एक, अ, आप कह सकते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशंस और बहुत सारे एम्बिशियस स्टूडेंट हैं जो वहाँ तक पहुँचने के लिए बहुत हार्ड वर्क करते हैं। लेकिन क्या हर किसी को एडमिशन मिल जाता है आईआईटी में? नहीं मिल पाता है, राइट, हर किसी को इसमें एडमिशन नहीं मिल पाता। So IIT admission is a value signal to future employers who do not see much relevance in the actual syllabus. अब देखिए आईआईटी में जो लोग चले जाते हैं तो इनका एंट्री तो बहुत हाई लेवल का है, लेकिन इनका मानना है, जो राइटर है वो लिख रहे हैं, ऑथर लिखते हैं कि exit wall is very low. चार साल का सिलेबस होता है इवन आईआईटी का भी, is an obstacle course between the student and the employer. ध्यान दीजिए, आप आईआईटी में क्यों जा रहे हैं? ताकि आपको एक अच्छी नौकरी मिल सके, राइट। लेकिन यहाँ पे इनका कहना है कि जो हमारा करिकुलम है, जो कोर्स है, वो एक गैप समहाउ क्रिएट करता है and student of varied subject thus remains interested in their core syllabi and the, they focus on social activities, जैसे कि, अ, कॉलेज इवेंट को ऑर्गेनाइज। अब आपको पता ही है जो लोग कॉलेज में हैं, चाहे वो दिल्ली यूनिवर्सिटी में या और भी जगह पे पढ़ रहे हैं, तो आप जैसे एक बार कॉलेज में एंटर करते हैं तो बहुत सारे और करिकुलम एक्टिविटीज़ शुरू हो जाती है, कॉलेज के इवेंट, कहीं पर इलेक्शन शुरू हो जाते हैं और अलग-अलग चीज़ें इसमें स्टार्ट हो जाती हैं। So, uh, lower ranked colleges may attract a slightly different mix of employment prospects, some, uh, some in core areas. अब जो लो रैंक कॉलेज, मान लीजिए आईआईटी नहीं है, कुछ अदर कॉलेजेस हैं, वहाँ पर क्या प्रोस्पेक्ट्स है, कितना प्रोस्पेक्ट्स है, वो कैसे अच्छे, अ, जॉब को, अ, अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकते हैं। So very few jobs actually require the highest quality of education. अगर आप, अगर आप जॉब की बात करते हैं, एक अच्छे एम्प्लॉयर की बात करते हैं, तो उसमें, अ, कुछ ही ऐसे जॉब है जहाँ पे आपको हाईएस्ट क्वालिटी ऑफ एजुकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। अदरवाइज़ अगर आप एक नॉर्मल, अ, एजुकेशन लेकर के आए हैं तो, तो भी आपके लिए जॉब अवेलेबल होती है आज, आज की डेट में कहीं ना कहीं। So there are such job in the consulting, data science and other growth area that presently cast a wide net and very very many jobs require lower skills. बहुत सारे ऐसे जॉब है जिसमें लोअर स्किल्स की आवश्यकता पड़ती है। एंड, uh, अलग से अलग अलग फैक्ट्रीज हैं, इंडस्ट्रीज़ हैं जहाँ पे आपको बहुत हाई लेवल की ज़रूरत नहीं है नॉलेज में। अब पॉलिसी मेकर्स की बात करते हैं, जो लोग पॉलिसी मेकिंग्स में हैं उनका क्या रोल होता है, तो जाहिर तौर पर उनका ग्रेटर ग्रोथ की तरफ ज़्यादा ध्यान होता है। जैसे हमारे यहाँ पे भी जो पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं, हम यही कोशिश करते हैं कि हमारा इकोनॉमी में कैसे ग्रोथ होगा और इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए हम ऐसे कौन से एजेंडा को लेकर के आए हैं, वेदर ये एजुकेशन हो या एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हो। सो, और दूसरी तरफ इंडिया में डेमोग्राफीज आपको पता है आज के डेट में बहुत ज़्यादा है। We have more than 650 million people under age 25। 25 साल से कम उम्र के जो लोग हैं उसमें 650 मिलियन लोग ऐसे हैं, ठीक है ना। तो इसका मतलब हमारा जो डेमोग्राफी है वो बहुत ज़्यादा है आज के समय में। अब दूसरा ये इंडस्ट्री को लेकर के टारगेट करते हैं that it faces a learning curve for technology. Industry की बात करेंगे तो वहाँ पे, अ, टेक्नोलॉजीज़ की ज़रूरत होती है। Countries that wish to lend must develop their own technology even at high cost. अभी जैसे आत्मनिर्भर भारत का कॉन्सेप्ट चल रहा है, तो अभी देश क्या चाहते हैं, देश चाहते हैं कि वो अपने यहाँ पर ही टेक्नोलॉजी को बिल्ड करें, डेवलप करें, अ, चाहे उसमें ज़्यादा कॉस्ट क्यों ना पड़े। So Indian industry can often choose between importing slightly older technology from, uh, from the outside और डेवलपिंग थिंग्स इन हाउस। कुछ हम इंपोर्ट कर सकते हैं, कुछ हम यहीं पर, अ, बना सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं।
दूसरा जो रोल आता है, की रोल एजुकेशन में, वो आता है टीचर्स का, कॉलेज टीचर्स का। For a college to flourish it needs many students who compete to enrol. The competition to get into our few good colleges is strong. तो जैसे आई आई टीज़ में जब हम अगर जाने की कोशिश करते हैं या अच्छे कॉलेज में जाने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पर कंपटीशन थोड़ा सा ज़्यादा होता है, और जो भी अच्छे कॉलेजेस हैं वहाँ पे एंट्रेंस एग्ज़ाम जो है बहुत ही टफ माना जाता है। Our nationally renowned degree colleges which admit based on the broad marks are frequently forced to set very high cut off. अब जैसे डी यू का ही ले लीजिए, जो अच्छे अच्छे कॉलेजेस हैं आप देख लीजिए हंड्रेड परसेंट तक कट ऑफ चली जाती है, तो कट ऑफ बहुत हाई होते हैं। Now the need for more engineering colleges for many students who are clearly good enough. तो अब ऐसे बहुत सारे कॉलेजेस हैं जहाँ पे कि अगर हम बहुत अच्छा, अ, एजुकेशन प्रोवाइड कर दें तो जो लोग एवरेज स्टूडेंट्स हैं उनको एक अच्छा, अच्छी नॉलेज वहाँ से उनको मिल सकता है। एंड, अ, क्वालिटीज़ इम्प्रूव, अगर हम क्वालिटी को इम्प्रूव कर दें, अभी जैसे बहुत सारे और कॉलेजेस हैं जिनका कि क्वालिटी लगातार बढ़ रहा है, ऐसा नहीं कि सिर्फ, अ, आई आई टी में पढ़ाने वाले ही, अ, टीचर्स का अच्छा, की अच्छी क्वालिटी है, बल्कि और जो कॉलेजेस हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, वहाँ पे भी अच्छी क्वालिटेटिव टीचर्स मिल रहे हैं। अल्टीमेटली स्टूडेंट की बात आती है, स्टूडेंट की डिमांड क्या होती है? बेटर इंस्टीट्यूशंस की होती है। इंस्टीट्यूशंस अच्छा होना चाहिए। Colleges will sooner और लेटर सप्लाई इट. अल्टीमेटली उनकी जॉब वहाँ से लग जानी चाहिए, जो भी उनका इंस्टीट्यूशन हो, स्टूडेंट की ये डिमांड होती है। So the multitude of students will demand better education only if the betterness is valued by the society. तो इनका कहना है कि जो हम ओवरऑल डेवलपमेंट कर रहे हैं एजुकेशन में, उसमें हमें हायर क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को शामिल करना चाहिए, सोसाइटी को लेकर के जो वैल्यूज़ हैं उसको क्रिएट करना चाहिए। उम, और, अ, इंडिया में अभी बहुत सारे जॉब आ रहे हैं, ओवरसीज़ यानी बाहर से भी आ रहे हैं, आगे भी ग्रोथ के चांसेस हैं। अ, हमें टेक्निकल वर्कफोर्स को इम्प्रूव करना होगा, यानी हमें एम्प्लॉयबिलिटी को बढ़ाना होगा, ठीक है ना। एम्प्लॉयबिलिटी को बढ़ाएँगे तभी जो हमारे यूथ हैं वो जॉब ले पाएँगे, और इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमें सोसाइटी के टुवर्ड्स भी फोकस करना चाहिए। बॉटम अप अप्रोच को अपनाने की ज़रूरत है, यानी कि आप लोअर लेवल से एजुकेट करना शुरू कीजिए, टॉप टू बॉटम नहीं बल्कि बॉटम टू अप अप्रोच लेने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया गया है आंसर राइटिंग के लिए, कोशिश कीजिएगा इसका आंसर लिखने की और अपलोड कीजिएगा IAS DARBAR आंसर रिव्यू ग्रुप में, और जितने भी लोग हैं उस ग्रुप में वो एक दूसरे का आंसर रिव्यू कीजिए। आ, आप लोगों के लिए ही फ़ायदेमंद है, जो आप लोग आंसर लिखें भी, अपलोड करें वहाँ पर। <clears throat> तो आज के लिए इतना ही करते हैं। Thank you so much, keep studying.